Welcome to study 24। दोस्तों, एक बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है और इसमें पूरी दुनिया में खुशी की लहर दौड़ चुकी है और उम्मीद की किरण जाग चुकी है। तो मिल गई है corona ki davai, इजराइल ने खोज ली है वैक्सीन जिससे पूरी दुनिया को बचाया जा सकता है। चलिए क्या है पूरी खबर मैं आपको दिखा देता हूँ, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल के अपडेट्स के लिए। देख सकते हैं ये आज के डेट में ही ये खबर छपी है हिंदुस्तान पेपर में, तेरह चार दो हज़ार बीस को ही छपी है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिएगा यहाँ पे दिया गया है, देख सकते हैं आप, जून तक मनुष्यों पर परीक्षण करने की बात कही, प्रयोग सफल रहा तो भारत को भी ये दवाई दी जाएगी, वैक्सीन दी जाएगी। चलिए देखते हैं और क्या दिया गया है। देख सकते हैं आप, इजराइल ने खोज ली वैक्सीन और इसको हम देखते हैं पूरी खबर को यहाँ से देख लीजिएगा। दिया गया है कि इजराइल दुनिया के उन देशों में शामिल हो गया है जो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जंग में उम्मीद की किरण दिखा रहे हैं। दो इजरायली कंपनियों ने कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के लिए प्रभावी वैक्सीन खोजने का दावा किया। उम्मीद जताई जा रही है कि जून तक इसका मनुष्यों पर परीक्षण किया जा सकता है। जून तक मनुष्य पर परीक्षण किया जाएगा। देखिए जून तक इसका परीक्षण भी हो जाएगा। अगर प्रयोग सफल रहा तो कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रही दुनिया को बड़ा तोहफा इजराइल की ओर से मिलेगा। भारत और इजराइल इलाज से जुड़े विभिन्न पहलुओं के बारे में जानकारी साझा कर रहे हैं। तो भारत को पूरी मदद दी जा रही है इजराइल के तरफ से और जो भी खोजी जा रही है उसके बारे में भारत को भी बताया जा रहा है ताकि भारत भी इसमें शामिल होकर जल्द से जल्द दवाई बना पाए। देखिए इजराइल का दवा दावा है कि, और दोस्तों देख सकते हैं इजराइल का दावा है कि वह अपनी तकनीक से जल्द कोरोना को हराएगा। वहीं भारत को उम्मीद है कि इजराइल और भारत मिलकर कोविड नाइन्टीन को पराजित करने का रास्ता तलाश लेंगे। प्रयोग सफल होने पर भारत इजराइल से तकनीक हासिल करेगा। और देख सकते हैं इजराइल ने अपने यहाँ सस्ता और बोलने वाला वेंटिलेटर भी बनाया है। इजराइल कंपनी ने एक सस्ता वेंटिलेटर भी तैयार किया है। इसका डिज़ाइन साझा करने पर बात हो रही है। एक बोलने वाला वेंटिलेटर भी तैयार किया गया है। तो जल्द ही इंतज़ार करना होगा थोड़ा, क्योंकि जून में इसका परीक्षण होगा, उसके बाद ही ये मनुष्यों पे कैसा असर करता है इसके बारे में जानकारी बाद में ही मिलेगा। तो उम्मीद तो जताई जा रही है कि जल्द ही वैक्सीन आ जाएगी, दवाई आ जाएगी और इससे दुनिया को फ़ायदा होने वाला है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और पल पल के अपडेट्स के लिए जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं आपके लिए जो भी अच्छा न्यूज़ होगा मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा। तो चलिए मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।